शनिवार को विराट कोली ने टीम इंडिया की टेस्ट की कप्तानी से स्तीफा दे दिया था भारत के पूर कप्तान और खिलाडी कपिल देव ने अपनी राय दी है उन्होंने कहा है कि कोली काफी दिनों से दबाव में दिख रहे हैं अब उन्हें ईगो छोड कर नएक अपतान के अंडर खिलना होगा विराट कोली ने टी 20 वर्ल्ट कप के बाद क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्माट से कप्तानी छोड़ दी थी इसके बाद उन्हें वंडे की कप्तानी से हटा दिया गया था और रोईच शर्मा को वंडे और T20 की कमान सौपी गई इसके बाद बोर्ड और कोली के बीच काफी अनबन की खबरे सामने आए साउथ अफरीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज में हार के बाद विराट ने टेस्ट की कप्तानी भी छोड़ दी कपिल ने कहा सुनीर मेरे अंडर खेले मैं श्रीकांत और अजुरुदीन के अंडर में खेला मुझे कभी इगो नहीं रहा विराट को भी इगो त्याग ना होगा और युवा क्रिकेटरों के अंडर खेलना होगा इसे उन्हें और भारती क्रिकेट को मदद मिलेगी विराट को ने कप्तान को गाइड करना होगा हम विराट को एक बल्ले बास के तौर पर नहीं खो सकते कपिल ने आगे कहा कि कोली ने इतना बड़ा फैसला लेने से पहले जरूर सोचा होगा वे सुल्जे वे इंसान है हो सकता है कि अब वे कप्तानी का मज़ा नहीं उठा रहे हो पूरे देश को उनको सपोर्ट करना चाहिए और उन्हें शुपकामनाई देनी चाहिए अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें